हिंदू धर्मानुसार जब किसी के घर में किसी की मौत हो जाती है, तो तेरह दिन तक गरूर पुरान का पाठ रखा जाता है। तो दोस्तों विडियो अंत तक जरूर देखें। शास्त्रों अनुसार कोई आत्मा तत्काल ही दूसरा जन्म धारन कर लेती है। किसी को तीन दिन लगते हैं, किसी को दस से तेरह दिन लगते हैं और किसी को सवा माह लगते हैं। लेकिन जिसकी स्मृति पक्की मोह गहरा या अकाल मृत्यु मरा है, तो उसे दूसरा जन्म लेने के लिए कम से कम एक वर्ष लगता है। तीसरे वर्ष उसका अंतिम तर्पन किया जाता है फिर भी कई ऐसी आत्माएं होती हैं जिन्हें मार्ग नजर नहीं आता है और वे भटकती रहती है गरुर पुराण में बताया गया है कि आत्मा लगभग 13 दिनों तक उसी घर में निवास करती है ऐसी स्थिती में यदी घर में गरुर पुराण का नियमित पाठ किया जाता है तो इसके श्रवन मात्र से ही आत्मा को शांती तथा मोक्ष की प्राप्ती संभव हो जाती है इसके अलावा इसमें जीवन से जुड़े साथ ऐसे महत्वपूर्ण नियम बताये गए हैं जिनका पालन प्रत्येक व्यक्ती को बड़ी ही सहच्टा के साथ करना चाहिए गरुर पुराण क्या है? एक बार गरुर ने भगवान विश्णू से प्राणियों की मृत्यू, यमलोक यात्रा, नर्क्योनियों तथा सद्गती के बारे में अनेक गूर और रहस्ययुक्त प्रश्न पूछे उन्ही प्रश्नों का भगवान विश्णू ने सविस्तार उत्तर दिया यह प्रश्न और उत्तर की श्रिंखला ही गरुर पुराण है गरुर पुराण में स्वर्ग, नरक, पाप, उन्हे के अलावा भी बहुत कुछ है उसमें ज्ञान, विज्ञान, नीती, नियम और धर्म की बाते है गरुर पुराण में एक और जहां मौत का रहस्य है, जो दूसरी और जीवन का रहस्य छिपा हुआ है गरुर पुराण से हमें कई तरह की शिक्षाएं मिलती है गरुन पुराण में मृत्यू के पहले और बाद की स्थिती के बारे में बताया गया है यह पुरान भगवान विश्णों की भक्ती और उनके ज्यान पर आधारित है प्रत्येक व्यक्ति को यह पुरान पढ़ना चाहिए गरुर पुरान हिंदु धर्म के प्रसिद्ध धार्मिक ग्रंथों में से एक है अठारह पुरानों में से इसे एक माना जाता है गरुर पुरान में हमारे जीवन को लेकर कई गूड बाते बताई गई है जिनके बारे में व्यक्ति को जरूर जनना चाहिए क्यों सुनाते हैं इसे मृत्यू के बाद एक गरुन पुरान में मृत्यू के पहले और बाद की स्थिती के बारे में बताया गया है इसी लिए यह पुरान मृतक को सुनाया जाता है दो तेरह दिनों तक मृतक अपनों के बीच ही रहता है इस दौरान गरुर पुरान का पाठ रखने से वह स्वरगनरक गती, सदगती, अधोगती, दुरगती आधी तरहे की गतियों के बारे में जान लेता है तीन आगे की यात्रा में उसे किनकिन बातों का सामना करना पड़ेगा कौन से लोक में उसका गमन हो सकता है, यह सभी वह गरुर पुरान सुनकर जान लेता है चार जब मृत्यू के उपरांत घर में गरुर पुरान का पाठ होता है तो इस बहाने मृतक के परिजन यह जान लेते हैं कि बुराई क्या है और सद्गती किस तरह के कर्मों से मिलती है ताकि मृतक और उसके परिजन दोनों ही यह भली भांती जान ले कि उच्छ लोग की यात्रा करने के लिए कौन से कर्म करना चाहिए पांच गरूर पुराण हमें सद्कर्मों के लिए प्रेरित करता है सद्कर्म और सुम्ती से ही सद्गती और मुक्ती मिलती है छे गरूर पुराण में व्यक्ती के कर्मों के आधार पर दंड स्वरुप मिलने वाले विभिन नर्कों के बारे में बताया गया है गरूर पुरान के अनुसार कौन सी चीजें व्यक्ति को सद्गती की ओर ले जाती हैं, इस बात का उत्तर भगवान विश्णु ने दिया है साथ गरूर पुरान में हमारे जीवन को लेकर कई गूर बाते बताई गई है जिनके बारे में व्यक्ति को जरूर जनना चाहिए आत्म ज्यान का विवेचन ही गरूर पुरान का मुख्य विशय है गरूर पुरान के उननीस हजार शलोक में से बचे साथ हजार शलोक में गरूर पुरान में ज्यान, धर्म, नीती, रहस्य, व्याभारिक जीवन, आत्म, स्वर्ध, नर्क और अन्य लोकों का वर्णन मिलता है आठ इसमे भक्ती, ज्यान, वैराग्य, सदाचार, निशकाम कर्म की महिमा के साथ यग्य, दान, तब तीर्थ, आदी, शुब कर्मों में सर्व साधारन को प्रवरित करने के लिए अनेक लौकिक और पारलौकिक फलों का वर्णन किया गया है यह सभी बाते मृतक और उसके परिजन जानकर अपने जीवन को सुन्दर बना सकते हैं नौ, इसके अतिरिक्ट इसमें आयुर्वेद, नीतिसार आदी विश्यों के वर्णन के साथ मृत जीव के अंतिम समय में किये जाने वाले कृत्यों का विस्तार से निरूपन किया गया है दस्त कहते हैं कि गरुड पुरान का पाठ सुनने से ही मृतक आत्मा को शान्ती प्राप्त होती है और उसे मुक्ति का मार्ग पता चल जाता है वह अपने सारे संताप को भूल कर प्रभु मार्ग पर चल कर सद्गती प्राप्त कर या तो पितर लोक में चला जाता है या पुन मनुष्य योनी में जन्म ले लेता है उसे प्रेत बन कर भटकना नहीं पड़ता है नरक गरुर पुराण में 84 लाख नरक का वर्णन बताया गया है और इन में से 16 नरक को घोर नरक बताया गया है गीता में भगवान कृष्ण ने कहा है नैन चिंदन्ती शस्त्रानी नैन दहती पावक है न चैनक लेध्यंत्यापो न शोश्यती मारुत्ह अर्थ श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन ये आत्मा अजर अमर होती है इसे ना तो आग से जला सकते हैं और ना ही पानी भीगो सकते हैं और ना ही हवा इसे सुखा सकती है और ना ही कोई अस्त्रशस्त्र इसे काट सकता है आत्मा का विनाश कोई नहीं कर सकता है यह शरीर विनाशी है और आत्मा अविनाशी जन्म या मृत्यू सिर्फ शरीर का होता है, आत्मा का नहीं आत्मा को दुनिया के किसी भी अस्त्रशस्त्र सेने तो काटा जा सकता है और नहीं इसे अगनी में जलाकर नश्ठ ही किया जा सकता है यहा बगवान श्रीकृष्ण के कहने का तात परिय यहा है कि मानव जिसे जन्म या मृत्यू समझता है, वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं होता है जन्म या मृत्यू सिर्फ इस नशवर शरीर का होता है, आत्मा तो जन्म मृत्यू से परे है आत्मा अजर्मर और शाश्वत होती है विरोधा भास कहा गरुर पुरान के अनुसार यमदूत, मृतक को वैतर्नी नदी पार करवाते हैं, रास्ते में यातनाई देते जाते हैं फिर नर्क में उन्हें उनके कर्मानुसार सजाएं दी जाती हैं या फिर चित्रगुप्ट उनके अच्छे कर्मों के अनुसार स्वर्ग में भेज देते हैं इसलाम में इसे जन्नत और दोजक कहा गया है अंग्रेज इसे हैल और हैवन कहते हैं प्रश्न उठता है कि जब मृत्यू के पश्चात शरीर को जला दिया जाता है या दबा दिया जाता है या उसका किसी अस्पताल में देहदान हो जाता है तो उसे नर्क में गर्म तेल में तला कैसे जाता है बेहोश होने तक पीटा कैसे जाता है आग में जलाया कैसे जाता है, शारिरिक यातनाएं, कश्ट कैसे दिये जा सकते हैं। स्वर्ग नर्क पर आधारित काफी समय पहले बड़े-बड़े कैलेंडर करनी-भरनी के नाम से आते थे जिसमें नर्क की यातनाओं का बखुबी चितरांकन किया जाता था। यहां गरुड पुरान तथा गीता में परस्पर विरोधा भास है। क्या सच्मुच स्वर्ग या नर्क हैं? या कपोल कलपना विध्यान सारा यूनिवर्स खोज चुका है। कहीं कुछ नहीं मिला। वास्तव में हमारे ग्रंथों में यह सब कुछ समाज को सही रास्ते पर चलने के लिए नर्क आदी का भय दिखा कर समझाने का प्रयास किया जाता है ताकि हम अच्छे कर्म करें। अधिकांश विद्वानों का मत है कि हमें अच्छे या बुरे कर्मों का फल इसी जीवन में मिल जाता है। यदि इस जन्म में नहीं मिलता तो अगले जन्म में अवश्य मिलता है। इस बात का साक्ष्य है पुनरजन्म। ऐसे कितने ही जीवन्त उदाहरण हैं जिसमें जन्म के कुछ दिनों बाद बच्चे पिछले जन्म के मा बाप के पास जाने की जिदत करने लगे या अपने पिछले जन्म का हाल बतान लगे जो बिलकुल सही निकले थे। पुनरजन्म की वास्तविक घटनाओं का विवर्ण केवल भारत में ही नहीं अपितु पूरे विश्व में मिलता है। पिता की इस अवधार्णा पर विश्वास और ग्रेड हो जाता है कि शरीर नश्वर है, मर्नो प्रांत आत्मा अपने कर्मानुसार एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। यहां 84 लाख योनियों की परिकल्पना भी सार्थक लगती है कि पशुक, पक्षी या अन्य जीव जन्तूओं में भी आत्मा होती है। क्या कहता है जोतिश शास्त्र? जोतिश शास्त्र में पिछले जन्म तथा अगले जन्म के विशय में बिल्कुल सपष्ठ है। कुंदली का पंचम भाव पिछले जन्म के कर्मों की व्याख्या करता है, तो बारहवा भाव अगले जन्म की बात करता है।